तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है study exam पे। दोस्तों, आज मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ ये जो आपके lekhpal के एग्जाम हुए हैं दोस्तों, इसमें पाँच क्वेश्चन से चार क्वेश्चन तक ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा गलत तरीके से माने गए हैं और आयोग द्वारा गलत मार्क्स किए गए हैं। तो दोस्तों, उन क्वेश्चंस पे आप लोग ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। वो क्वेश्चंस कौन-कौन से हैं मैं उन क्वेश्चंस को आपको यहाँ पे बताऊंगा। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे मैंने कट ऑफ की वीडियो भी आपके लिए जारी कर दी है। और दोस्तों, अगर आपके चार से पाँच क्वेश्चन, अगर ये वाले क्वेश्चन आपके गलत हो रहे हैं और आप लोग इस पर चैलेंज नहीं करते तो आपके लिए बहुत दिक्कत हो सकती है। आप इसको चैलेंज कर सकते हैं और इन क्वेश्चंस को दोस्तों आप मार्क्स ले सकते हैं आयोग द्वारा। क्योंकि दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूँ कि कौन-कौन से क्वेश्चंस आपके यहाँ पे गलत हैं। मैंने यहाँ पे चार क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ढूंढ के रखे हैं कि कौन से चार क्वेश्चंस आपके लिए यहाँ पे गलत हैं, जिसकी वजह से आप लोग के जो एग्जाम्स में इसके ऊपर इम्पैक्ट पड़ सकता है। और आपको ये चार क्वेश्चंस आप लोग को दोस्तों पता होना चाहिए कि ये जो चार क्वेश्चन आपके गलत है और इन किन क्वेश्चंस पे आप लोग को चैलेंज करना है। तो दोस्तों अगर आप आयोग से इन क्वेश्चंस पे चैलेंज करते हैं तो दोस्तों आपको ये चार मार्क्स आपके जेब में जा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको उसको बता देता हूँ कि किस बुक से ये क्वेश्चंस को लिया गया था और दोस्तों कहाँ कहाँ पे ये किसके आंसर्स दिए हैं जिसके आधार पे आप लोग इसको चैलेंज कर सकते हैं और ये दोस्तों होपफुली आपको इनके मार्क्स भी मिल सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस वीडियो को बनाने का ये पर्पज़ नहीं है कि दोस्तों मतलब कि जिन लोगों ने मतलब गलत भी मार्क किया होगा, क्या पता उन्होंने कहीं और से पढ़ा हो, उन्हें कहीं और आंसर मिला हो, तो लेकिन दोस्तों तो उनके मार्क्स तो जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों ये वीडियो मेरा ये पर्पज़ है बनाने का कि दोस्तों जिन लोगों का मतलब कि इन क्वेश्चंस पे डाउट है कि जिनको कि सही में ये क्वेश्चंस में मतलब आपत्ति वाले क्वेश्चंस हैं दोस्तों ये, जिसपे मतलब कि आप इन पे एक बार एक चैलेंज करके आप इस पे आयोग द्वारा अपना वेरीफाई करवा सकते हैं और दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग चैलेंज कर सकते हैं। क्योंकि अगर आपके जेब में वो चार नंबर आ जाते हैं दोस्तों आपका सिलेक्शन हो सकता है, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट होगा। तो I hope आपके लिए दोस्तों ये वीडियो बहुत ज़्यादा फायदेमंद होने वाली है। जो तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा जितने भी लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक करना ना भूले। मैं आपके लिए ऐसी वीडियोज़ और लाता रहूँगा। तो दोस्तों पहले क्वेश्चन की बात करें तो दोस्तों एक आपको एक क्वेश्चन था, जीवन पति का समानार्थी क्या होगा, इसके बारे में पूछा गया था। सबसे पहले इस क्वेश्चन पे डाउट था कि दोस्तों आयोग द्वारा जो है पति यहाँ पे आप लोग का यहाँ पे पति के नामक चीज़ को यहाँ पे मतलब इन्होंने मार्क किया है, जो कि ये दोस्तों गलत है। और दोस्तों जो ऑप्शंस के हिसाब से है दोस्तों कहीं भी बुक्स में अगर आप देखेंगे तो ये पति ऑप्शन गलत है, इस ये ऑप्शन नहीं होगा। आप इस क्वेश्चन पे आप क्वेरी डाल सकते हैं, चैलेंज कर सकते हैं, क्योंकि इसका अगर आप गूगल सर्च भी करो या कोई भी अदर बुक्स में भी देखोगे तो दोस्तों वहाँ पे यमराज वाला जो ऑप्शन है वो भी करेक्ट हो सकता है। यहाँ, यहाँ पे दोस्तों ये ऑप्शन तो सही नहीं है, इस पर आप चैलेंज कर सकते हो। ठीक है, एक क्वेश्चन तो एक ये वाला हो गया। फिर दोस्तों बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन की। तो दोस्तों एक नेशनल हाईवे वाला आया था क्वेश्चन कि जहां पे यूपी से गुजरने वाली सबसे बड़ी मतलब कि सबसे बड़ी लंबी रोड कौन सी थी, ये कि एनएच वाला आया था। ठीक है, तो उसमें दोस्तों एन एच टू आपका ऑफिशियल आंसर की में दे रखा है कि एन एच टू उसका आंसर करेक्ट होगा। बट दोस्तों अरे एक सेकंड और दोस्तों, एक जो पिछली वाला जो था जीवनपति का समानार्थी क्या होगा दोस्तों, उसका जो मैंने बताया था, एक बुक के बारे में बता देता हूँ, उस बुक में भी आप चेक कर सकते हैं, पृथ्वीनाथ पांडे नाम की एक बुक है दोस्तों, उसका एक पेज नंबर 114 पे अगर इस क्वेश्चन को आप देखोगे तो दोस्तों वहाँ पे आपको वहाँ पे मिल जाएगा समानार्थी शब्द, ठीक है। जीवनपति का आपको समानार्थी वहाँ पे मिल जाएंगे और वहाँ से भी आप उस क्वेश्चन को देख के आप उसको चैलेंज कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों जो नेशनल हाईवे वाला, तो दोस्तों उसका ऑफिशियल आंसर क्या एन एच टू दे रखा है, ठीक है, बट वो दोस्तों एन एच टू है नहीं, क्योंकि दोस्तों यूपी से गुजरने वाली जो है कई किताबों में अलग अलग दे रखे हैं, और यहाँ पे एन एच थर्टी फोर का दोस्तों एक परीक्षा वाली बुक है जिसका पेज नंबर 115 पे आप वहाँ पे देख सकते हैं कि एन एच थर्टी फोर है जो यूपी से गुजरने वाली एक है, वो एन एच थर्टी फोर को मार्क कर रखा है उन्होंने। तो दोस्तों एन एच थर्टी फोर यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो सकता है, तो आप इसको चैलेंज कर सकते हैं। ये दो क्वेश्चन ऐसे हो गए जिनको आप चैलेंज कर सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन बात करें तो, तो ग्रामीण विकास से एक सोलर पंप का क्वेश्चन आया था जिसमें 1800 what to horse power वाला क्वेश्चन था, जहाँ पे दोस्तों ऑफिशियली वहाँ पे 45% को मार्क कर रखा है उन्होंने आंसर। बट दोस्तों मैं यहाँ आपको आपको बता देता हूँ कि ये ऑफिशियली तो 45% मार्क किया था, बट अगर आप इनके मतलब ऑफिशियल वेबसाइट पे देखेंगे सोलर पंप के लिए जहाँ पे 1800 वॉट के लिए, तो दोस्तों वहाँ 30% मतलब 30 30 दे रखा है कि मतलब कि हर चीज़ के लिए 30 30 है। तो 45% दोस्तों ये गलत है, आप इसके ऊपर भी चैलेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आपका 30 30 होता है तो उस चीज़ को आप देख सकते हैं, ठीक है। अगला है क्वेश्चन फोर, जहां दोस्तों आयोग द्वारा ये ऑप्शन ए चूज़ किया गया था, ये क्वेश्चन भी गलत है। जहां पे वो उज्ज्वला योजना वाला जो एक क्वेश्चन था ना सर दोस्तों, जहां पे वो उज्ज्वला योजना था वो पूरा क्वेश्चन उन्होंने दिया था, तो दोस्तों उस क्वेश्चन का इंग्लिश में संवाद है ना उनका गलत दे रखा है। उज्ज्वला ऑप्शन वाला आपको याद होगा दोस्तों, जितने लोगों ने पेपर दिया होगा दोस्तों याद होगा, जहाँ पे उज्ज्वला था उसकी इंग्लिश में स्पेलिंग भी गलत है। तो दोस्तों वो बट वो उसका भी वो भी होपफुली एक क्वेश्चन गलत है, जिसकी वजह से मतलब वहाँ पे उसको आप चैलेंज में डाल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों क्वेश्चन उसका सेंटेंस फ्रेमिंग ही गलत हो रही है। इसलिए दोस्तों ये चार क्वेश्चन ऐसे हैं जिनको आप, आप यहाँ पे चैलेंज कर सकते हैं और इसके ऊपर आप लोग अपने मार्क्स यहाँ पे गेन कर सकते हैं। तो ये जो चार क्वेश्चन है आप इस पे ज़रूर चैलेंज कीजिए, क्योंकि दोस्तों इसी के थ्रू आपके नंबर बढ़ सकते हैं। अगर इस चैलेंज में आपके चार से पाँच नंबर बढ़ते हैं दोस्तों, हज़ारों स्टूडेंट्स ऊपर नीचे होते हैं इस एक एक नंबर के अंदर ही, तो आप समझ लीजिए कि आपके कितने अच्छे ज़्यादा चांसेस हैं। तो दोस्तों मेरा वीडियो में बस बताने का यही मकसद था कि आप लोग को सही चीज़ अवेयर करना। अगर आप होपफुली अगर आपने सही टिक किया होगा तो अच्छी चीज़ है, और अगर बाई चांस दोस्तों अगर ये क्वेश्चंस की वजह से आपके मार्क्स कम आ रहे हैं तो दोस्तों आप इन क्वेश्चंस की वजह से आप मार्क्स गेन भी कर सकते हैं। तो चैलेंज जरूर कीजिएगा दोस्तों। तो बस आज के लिए इतना ही, धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। लाइक करना ना भूलें दोस्तों, ठीक है, ओके, बाय बाय।